Hello everyone मैं धर्मेंद्र और मेरे यूट्यू चैनल पर आप सभी का स्वागत है आसा करते हैं कि आप सभी घर पर होंगे और सुरक्षित होंगे तो आज हम लोग 3B करने जा रहे हैं 3B का पार्ट वन और यह जो इंटिटी है वह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज्यादा यूज में भी आने वाला है तो इससे और यह exercise में 40 questions है और बहुत easy exercise है तो हम लोग आज तो बहुत कम questions करेंगे क्योंकि हमें आज concept पताना है identity और उसको बनाना कैसे है उसके बाद कल से हम लोग फिर से जैसा कि हम पिछले चार वीडियो में जो चार पार्ट में हम 3A कम्प्लीट किये वैसा ही इसको भी होगा तो थीरी पार्ट में ही कम्प्लीट हो जागा तो आए हम लोग सुडू करते अपना topic आपको पत है कि a minus b और a plus b या और a plus b into a minus b यह पहले से स्क्वार माइनस b स्क्वार हम लोग क्या करते हैं इसको फैक्टराइज कर लेते हैं आपको हम इसको फैक्टराइशन को ले कर गे थोड़ा सा एक चीज़ हम बताने वाले हैं कि कभी आप साधी वगएरा जो होता है तो साधी में लेनन की बात होती है तो लड़के वाले पक्ष से जो मांग होता है तो उसको उसमें कुछ ऐसी चीज़े होती है जिनके बारे में लड़की पक्ष के लोग होते हैं वो कहते हैं कि साधी के बात देंगे तो अगर लड़के वाले बहुत जादा स्मार्ट होते हैं बहुत ते और सादी वी हो जाता है तो अभी जो हम एज्यूम करने जाएंगे यहाँ पर वह बिल्कुल इसी तडीके से है कि वह समान तो हम बोलेगे हैं लेकिन बाद में ऐसा कुछ होने वाला नहीं है उसका कुछ रिजल्ट नहीं निकलता है हाँ लेकिन जैसा कि साधी कंप्लीट होया था इस तरह से यह फर्मूला भी बनकर त्यार हो जाएगा देखिए हम क्या कर लेते हैं कि इसको फैक्टराइज करता है आप कहेंगे कि सर इसको फैक्टराइज कैसे करें तो यह तो बाद आपको समझ में आ गया आपको भी पता होगा की जब हम लोग इसको करते हैं को जो मल्टिप्लाइज करते हैं तो हम इसि पर आज हम आपको बताने जा हम क्या कर लेते हैं a square minus a b क्योंकि यह माली की यह subjective term है यह first term है और यह क्या है last term third term यानि कि constant term है और a plus b minus b square यह दो तो जैसा था वैसा ही है यहां से लाए है इन दोनों का जो सवाल है यह हम लोग अभी अभी बताया है कि हम लोग मान लेते हैं कि यहां भाई ठीक है आपको हम साधी के बाद देंगे लेकिन इसका कोई value नहीं है यह आपको भी पता है अगर लरके वाले agree कर गए तो इस minus a b plus a b मतलब zero क्योंकि बीच में zero कुछ है ही नहीं तो इसलिए हम zero assume किया है लेकिन इससे एक फैदा होगा कि आपका formula बनकर तयार हो जाएगा यहां पर देखिए हम a को common लेते हैं तो a बच जाता है और यहां से a common ले चुके तो यहां पर b बच जाएगा और क्योंकि a minus b फ formula बहुत ही मुश्किल से बहुत बच्चों को अभी तक क्लियर नहीं हुआ कि formula बना कैसे है इस पर कोई ध्यान भी नहीं देते है कोई notice नहीं करना चाहते है कि यह क्या से बना हुआ है लेकिन यह ऐसे बनता है अब इस पर हम लोग सवाल करेंगे तो आईए हम लोग questions करते है आपको questions में हम बताएंगे कि यह formula apply कैसे करते है exercise 3b का जो part 1 में जो कुछ questions और यह concept बता है यह square minus b square इस formula पर यह सारा जो है बनने वाला इस identity के base पर तो सबसे पहले आपको दिख रहा होगा question number one or question number two हम लोग अभी इस वीडियो में कुछ question करेंगे 9x square minus 16y square तो पहले इस question में देखिए आपको लग गया होगा बहुत बच्चे दिमाग में बैठा लियोंगे सर यह तो सामने सामने देख रहा है a square और minus b square और बच्चे क्या करेंगे a plus b और a minus b formula बैठा देंगे लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं आप देखिए ध्यान से देखिए 9 और x square है तो आप बता है नहीं हो इसको मतलब पूरा पर यह सिर्फ किस पर square है देख एकस पर और यहां पर बीसिर्फ वाइब यह 16 पर स्क्वायद नहीं है तो 6 पता लगाना हमको क्योंकि हमको square नहीं तब तक formula अप्लाई होगा नहीं तो हमको पता लगाना है कि आखिर में यह नाईन है वो किसक encer で ми papa बड़ता है way स्क्वार्थ जासा भी यह स्क्वार्थ यह दोनों बेशनीटानिक मल्टिप्लाई और पावर जो यह ₹ मालटिप्लाई मह रहेता है आपको पहले लौजब प्रहा रहते तो पता रहेते तो X3 और X में multiply हो गया और जो पावर है वो सेम रही जाएगा और यहां पर भी बिल्कुल 4Y हो जाएगा और पावर जो है वो बिल्कुल सेम रह जाएगा अब आप इस फर्मूला पर बैठा सकते है A2 बन गया यह A वाला रूप हो गया और यह B वाला A2-B2 तो इसलिए According to Identity A2-B2 is equal to A plus B A-B यहसा लिख देते हैं तो चलिए हो गया अब हम इस पर क्या करेंगे 3X square minus 4Y square is equal to A है A plus B तो 3X plus 4Y और 3X minus 4Y A plus B और A minus B formula बन गई है यह आपका answer है हमको बनाना तो चाहिए यहां से लेकिन क्योंकि यहां पर space है तो हम इस question को यहां पर कर लेते हैं question number 2 हम direct बनाना शुरू करेंगे आप भी यहां पर देख रहूंगे यह X का square है और यह क्या है Y का square है ना कि 25 by 4 का square है नहीं 1 by 9 का square है तो सबसे पहले यह 25 5 का square हो जाता है और यह 4 2 का square है और यह X का square जैसा वैसी रहेगा तो यह चलिए आपका यह काम तो करती हम फिर 1 का square कर सकते हैं आप और 3 का square यह यह दो चीज है यह दो चीज है तो आप यह जब दो चीज है तो आपको पता ही कि यह एक बेस हो गया फूरा आप ऐसे भी लिख सकते है इसको तो कि आपको ही बता है जब division form में होता और यह दोनों पर square सेम ही है तो आप इसको ऐसे whole का power लेख सकते हैं फिर इसको ऐसे लिख देंगे 1 by 3 का whole square into y square अब हमें आपको यह समझाने के लिए अब डिरेक्ट भी बना सकते है अब डिरेक्ट कैसे बनाएंगे हम बता देते हैं अभी तो अब यह फाइनली 5 by 2 x तो कि बेस डिफरेंट है और पावर सेम है तो यह बेस मल्टिप्लाई में हो जाएगा 1 by 3 sorry यह बार-बार मेरे से और a-b यह और बिल्कुल जो बीच में आपको लिखे तो यहां पर लिख दीजिएगा फर्मूला इसी लिए देर्फोर a square minus b square is equal to a plus b and a minus b यह बीकर्ज का साइन देंगे अब इसको डैरेक्ट कैसे बनाना देखिए हम डैरेक्ट क्या करेंगे 5 जब हम जब आप ज्यादा स्मार्ट हो जाएंगे यानि कि आपको कुछ नहीं करना है यहां पर यह फर्मूला बैठा देना है फर्मूला कि यह चुकी शॉरी दिकास हां यहां पाप लिख दीजिए a square minus b square is equal to a plus b और a minus b यह आपको ऐसे बनाना है और समझाने के लिए हम ऐसे बता हैं तो आप बनाएंगे कैसे जब आपको पहले पता चल जागा तो फिर यह से इतना ताम जाम क्यों करना ऐसे आराम से बना देंग तो इसमें क्या करेंगे यह किसी का square नहीं है और यहां पर 4x square का मतलब क्या हुआ कि सिर्फ x का square है 4 का नहीं है तो इसको भी पहले हम लोग 1 का square ऐसे लिख सकते हैं 2x 4 किसका square है 2 का तो अब इसको ऐसे लिख दीजिए तो 5 होगे a square minus b square तो अब हम यहां पर रिख सकते हैं a plus b और a minus b यह आपका बन करके तयार हो गया यहां पर देखते हैं इस question में क्या करना है इसमें भी बिल्कुल असा है अब फिर इसको भी फैक्टराइज करेंगे तोरने की कोशिश करेंगे अब देखिए यहां पर आप x का square लिख सकते हैं माइनस यह 4 का square है अब देखिए तो यह तो यह पूरा a का value करता है और यह भी b का तो a square और minus b square तो यहां पर हम लोग क्या कर लेंगे a minus b और a plus b यह तो हो गया फिर यह देखिए आप यहां पर देख पार होंगे कि a square और यह भी b square बनने वाला है तो इसको बनाएंगे देखिए a square और 2 square और यह तो आपका x square प्लस 4 जैसा है वैसा ही रह जाएगा चलिए अब इसको भी कर लेंगे a minus b a plus b और यह जैसा है आपका वैसा ही रह जाएगा तो आपका यह बनका है तो आपको बन जाएगा असान है बस comment निकालने तो आपको आई चुका है और उसके बाद किसके a square यह पता कर लेना है और a square minus b square का फोन लग बना देना है तो थैंक्यू सो मच